Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट का admit card download करने के बाद में स्टूडेंट को काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी, क्योंकि इसमें जब हम पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ अपलोड जो किया हुआ था वो इसके ऊपर पेस्ट कर रहे थे तो वो स्पेस बिल्कुल ही कम था। तो NTA ने इसको रिवाइज कर दिया है, admit card का परफॉर्मा ये दोबारा से चेंज कर दिया है, इस स्पेस को बढ़ा दिया है। जो फोर इंटू सिक्स इंच की हम फोटोग्राफ इसमें पेस्ट कर रहे थे, पोस्ट कार्ड साइज की फोटोग्राफ, तो इसके लिए पहले स्पेस कम था, उसमें फोटो सही तरीके से आ नहीं रही थी। तो ये NTA ने अभी रिवाइज्ड admit card डाल दिया है, तो ये इस पे हम जब फोटो पेस्ट करेंगे तो ये बिल्कुल सही साइज में आ रही है, अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आपने पहले वाला admit card download कर रखा है और उसमें फ़ोटो ठीक से पेस्ट नहीं हो रही है, क्योंकि उसमें तो ठीक से पेस्ट होगी नहीं, इतना स्पेस नहीं है, तो आप दोबारा से नीट की वेबसाइट पर जाके admit card download कर लें। admit card download करने के बाद में ये सेकंड पेज जब आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें काफ़ी स्पेस दिया गया है, इसमें आप पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटोग्राफ आसानी से पेस्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। दूसरी प्रॉब्लम जो स्टूडेंट के साथ में आ रही थी वो ये आ रही थी कि ये जो पीडीएफ फाइल है, किसी के चार पेज डाउनलोड हो रहे थे, एक ब्लैंक आ रहा था, किसी में पांच पेज हो रहे थे। ये अकॉर्डिंग टू पीडीएफ सेटिंग थी, लेकिन ये अभी NTA ने इसको भी ठीक कर दिया है और ये चार पेज में ही आपका admit card download हो रहा है। तो आप जब इसका admit card download करेंगे तो जैसे ही admit card आपका डाउनलोड होने के बाद में डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड बटन पर क्लिक करने के बाद में आपके पास में जो विंडो आएगी, आपका जो पेज डाउनलोडेड पेज आएगा, उसमें आपको प्रिंट लेना है तो कंट्रोल पी लेके आप प्रिंट करें, उसमें आपके चार पेज आएंगे। पहले दो पहले वाले पेज पर आपकी डिटेल और टेस्ट सेंटर की डिटेल आएगी, दूसरे वाले पेज पर आपको पोस्ट कार्ड साइज की फोटोग्राफ साथ में पेस्ट करके ले जाना है। तो आपको ये दो पेज ही ले जाने की जरूरत है। इसके बाद में थर्ड और फोर्थ पेज पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अगर आप ये प्रिंट नहीं करना चाहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ये दो पेज प्रिंट करके आप वहां ले जाएं, ये दो पेज की ही जरूरत है। तो इस प्रकार से आप रिवाइज्ड admit card दोबारा से डाउनलोड कर लें और इस पर जो पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ है वो दोबारा से पेस्ट कर लें। आपने पहले वाले admit card पर पेस्ट कर दिया है तो उसको उतार के इस पर सीधी फ़ोटो पेस्ट कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये एक जानकारी थी जो NTA ने जो neet admit card में कुछ कमियां थी उसको पूरा कर दिया है और रिवाइज्ड admit card अभी डाल दिया है। आप इसको लेटेस्ट admit card को डाउनलोड कर सकते हैं और कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं आपको बता दूंगा कि उसका क्या सॉर्ट आउट है। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए Video में, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।